Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो आपको पता ही कि bpsc ने पूरा एडवर्टीजमेंट जो है डिटेल में जारी कर दिया है, जैसा कि आप देख सकते हो। और ये जो है करीब 22 या 25 पेज का है। अगर आपको चाहिए होगा तो बताइएगा, मैं टेलीग्राम पे भेज दूंगी। बेसिकली इसमें मैं 6 से 8 का जो योग्यता है, आपका Subject Combination है, वो बताने वाली हूँ। सब कुछ एक वीडियो में कवर नहीं करूँगी, नहीं तो बहुत लंबी हो जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर देखिए ये bpsc का है और कितना है विज्ञापन संख्या देख सकते हो, जो आपका 69,706 पदों पे जो वैकेंसीज आई है उसकी इन्होंने डिटेल में दिया है। तो चलिए 6 से 8 का देख लेते हैं। पहली बार आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बाकी सारी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हो ये 6 से 8 का है, पूरा कैटेगरी वाइज अनारक्षित का कितनी सीट है, वही जैसा आपको पहले पहले वाला एग्जाम था, हर एक कैटेगरी वाइज सीट यहाँ पे फिक्स है। जैसे कि आरक्षण वाला है उसमें तो कोई दूसरा जा नहीं सकता है। अगर आप 6 टू 8 के टीचर बनेंगे तो आपका बेसिक जो पे है वो अट्ठाईस हज़ार, अट्ठाईस हज़ार है। हाँ, बाकी 9 से 10 का भी देख लेते हैं, ठीक है। 9 से 10 का हम दूसरे वीडियो में कवर करेंगे। चलो अब सबसे पहले इसकी एलिजिबिलिटी देखते हैं 6 टू 8 का। यहाँ पर देखिए, और कुछ यहाँ पर बेसिक चीज़ें इन्होंने बताई हैं कि क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। जैसे कि भारत का नागरिक, यहाँ पर देखिए लिखा है, कोई भी भर सकता है, चाहे आप यूपी के हैं, झारखंड के, कहीं के भी हैं, भारत का नागरिक होना चाहिए बस। और यहाँ पर इन्होंने बताया है कि राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा जो भी फिक्स किया जाता है ना शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यता, वैसा वो धारित करता हो। और आपके पास ctet का पेपर 2 है, चाहे बीटेट का पेपर 2 है, आप दोनों एलिजिबल हैं, अपीयरिंग की कोई बात इसमें नहीं की गई है, ठीक है। तो अगर आप 6 टू 8 के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ctet पेपर 2 और बीटेट पेपर 2 दोनों में से कोई एक, ये मस्ट है। चलो, तो इतना आपको पता चल गया। और यहाँ पर इन्होंने कुछ छूट भी बताई है, वो देख लेते हैं। जैसे कि मेरे से बहुत सारे लोग फीमेल क्वेश्चन पूछते हैं कि ctet का नंबर कितना होगा। तो देखिए, ctet अभ्यर्थियों के लिए बीटेट 2017 के लिए लागू प्रावधानुसार सामान्य कोटि के अभ्यर्थी को न्यूनतम 60% अंक, पिछड़ा, अति पिछड़ा और सामान्य कोटि की जो महिला उम्मीदवार हैं उनको 55%। तो आप समझ सकते हो, ये देखिए सामान्य कोटि की महिला उम्मीदवारों को, उम्मीदवारों को भी 55 ही है जितना ओबीसी को, तो 90 नहीं 82 इतना ctet में यहाँ पर लिखा हुआ है। और बाकी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, इनका 75 नंबर। देखो मैं बता देती हूँ, इन्होंने बताया है कि जो 2017 में इनका जो एक प्रावधानुसार था उसके अकॉर्डिंग अगर आप जनरल मेल से हैं तो आपको 90 नंबर चाहिए, बट अगर आप जनरल फीमेल हैं, यहाँ पर देखिए सामान्य कोटि, तो आपको 55% मतलब 82, और ओबीसी पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग को भी 82, और अगर आप एससी एसटी से आते हैं, निशक्त कोटि से आते हैं तो आपको 75 नंबर ctet में। अगर आपके इतने नंबर हैं तो आप आराम से अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये ctet का नंबर यहाँ पे क्लियर हो गया। चलो अब डायरेक्ट हम देखते हैं 6 टू 8 का योग्यता और Subject Combination. यहाँ पर इन्होंने बताया है कि देखिए हमारे पास गणित विज्ञान का विद्यालय अध्यापक, सामाजिक विज्ञान का और भाषा विज्ञान का।
भाषा विद्यालय का, इसके लिए आपके पास कौन सी एलिजिबिलिटी है वो देख लीजिए। बेसिकली इसमें सभी को मौका ही मिला है, आप देख सकते हो। अगर आपने स्नातक विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से डिग्री प्राप्त की है, द्विवर्षीय डिप्लोमा आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर आपने 50% अंकों के साथ स्नातक मतलब ग्रेजुएशन, पीजी तथा बीएड किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर आपने 45% अंकों के साथ आपने ग्रेजुएशन किया है और शिक्षा शास्त्र में आपके पास एक वर्षीय स्नातक मतलब बीएड है, जो इस समय समय पर जारी किए गए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता मानदंड तथा क्रियाविधि विनियमों के अनुसार प्राप्त किया जाता है। मतलब ये अथवा अथवा करके इसमें से बस कोई एक भी आपके पास है ना, आप अप्लाई कर सकते हो। बीएलएड वालों को भी इसमें मौका मिला है 50% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक 4 वर्षीय जो बीएलएड वाले होते हैं उनको भी मौका मिला है। 50% आपके नंबर हैं, ठीक है, आपने 4 वर्षीय बीए किया है, बीएससी एड किया है, बीएड किया है, बीएससी एड किया है, सभी को मौका मिला है। अगर आपका बस 50% अंक है, मतलब ग्रेजुएशन के साथ है, मतलब ग्रेजुएशन में आपका 50% अंक है और एक वर्षीय बीएड है जो विशेष शिक्षा, उनको भी मौका मिला है। न्यूनतम 55% अंकों के साथ अथवा उसके समकक्ष ग्रेड के साथ स्ना-, स्नातकोत्तर और 3 वर्षीय एकीकृत बीएड एमएड वालों को भी मौका मिला है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर ही आपका ये डिप्लोमा वाला आ चुका है, ठीक है। तो डीएलएड वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, डीएलएड वाले भी, बट ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है। चलिए तो अब हम आपको एलिजिबिलिटी तो पता चल गई, अब इसमें देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए परंतु में लिखा हुआ है, शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा विशेष शिक्षा एवं बीएड विशेष शिक्षा के लिए केवल भारतीय पुनर्विकास परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त पाठ्यक्रम मान्य होगा। अ, ऐसी योग्यता प्राप्त अभ्यर्थियों को नियुक्ति के बाद प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में, मतलब ये बता रहे हैं कि आपको 6 माह का विशेष प्रशिक्षण प्राप्त करना होगा। 6 से 8 में भाषा विद्यालय के लिए विद्यालय अध्यापक के लिए स्नातक स्तर पर आपका ऑनर्स या फिर सब्सिडरी विषय के रूप में संबंधित भाषा पठित होना चाहिए, या फिर अगर आप मान लो ये तो लैंग्वेज के लिए है, अगर आपका लैंग्वेज है तो आपने ऑनर्स किया होगा, सब्सिडरी विषय के रूप में भी हो सकता है वो। अगर आपका सामाजिक विज्ञान विषय है, सामाजिक विज्ञान वाले ध्यान से सुन लो, इसमें Subject Combination बताया जा रहा है कि मान लीजिए आपका सोशल साइंस किसको पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पर आपने देखा होगा ना सामाजिक विज्ञान, ये देखिए सामाजिक विज्ञान के शिक्षक कौन बनेंगे, मैथ साइंस के कौन बनेगा, भाषा कौन बनेगा, तो ये डिसाइड करता है आपका ग्रेजुएशन में आपका क्या सब्जेक्ट रहा है। तो वही मैं आपको अच्छे से बताना चाहूंगी। ये देखिए सामाजिक विज्ञान विषय के लिए क्या जरूरी है ग्रेजुएशन पे, आपका इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र, वाणिज्य मतलब कॉमर्स वाले आ गए, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, गृह विज्ञान, इसमें से कोई दो विषय आपने ग्रेजुएशन में 3 सालों में कोई भी दो विषय पढ़ा हो, कोई भी, ठीक है। Subject Combination बहुत आसान है। आप समझ गए, मैं इतने स्टार्टिंग से ही बोल रही थी कि जो भी आप कॉमर्स वाले हैं, आर्ट्स वाले हैं, आपको सामाजिक विज्ञान ही पढ़ना है, स्टार्टिंग से मैं बोलती आई हूँ। अब मान लो 6 से 8 में गणित और विज्ञान के लिए कौन पढ़ाई करेगा, तो जिसने ग्रेजुएशन में मैथ पढ़ा होगा, फिजिक्स पढ़ा होगा, केमिस्ट्री पढ़ा होगा, जीव विज्ञान, इनमें से कोई दो विषय पढ़ा होगा। समझ गए आप?
तो अब आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए। यहाँ पर देखिए छह से आठ तक के लिए विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु शैक्षणिक प्रशैक्षणिक योग्यता में अनुसूचित जाति, जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, दिव्यांग के अभ्यर्थियों को न्यूनतम निर्धारित अर्हतांक में पाँच प्रतिशत की छूट भी दी जाएगी। ठीक है, तो आप देख सकते हो मैंने आपको पूरा डिटेल में बता दिया। Subject Combination देखो, ग्रेजुएशन मस्ट है, आपके पास ग्रेजुएशन है, डीएलएड है, बीएड है, चार साल का आपका बीएलएड है, बीएससी एड है, बीएड है, आप सब अप्लाई कर सकते हो। हर स्टेट का बच्चा इसमें अप्लाई कर सकता है। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें मैंने आपको इस पीडीएफ में बताई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये बाकी नौ दस ग्यारह से बारह का है। अब एक बार मैं आपको वो दिखाना चाहूँगी जो आरक्षण से रिलेटेड कुछ चीज़ें आई हैं, वो भी एक बार आप देख लो, बाकी उस आप पीडीएफ में देख लीजिएगा। ये देखिए, ये छः से आठ का जो पिछड़ा वर्ग वाला है वो उसकी वैकेंसी यहाँ पे दिखाई गई है। ये टीजीटी का है, नौ से दस का है, ठीक है। एक एक चीज़ इन्होंने इसमें मेंशन की है, अगर आप चाहें तो आप खुद भी पढ़ सकते हैं, बट मैं वो दिखा, हाँ एज लिमिट मैं आपको बताना चाह रही थी। ये देखिए यहाँ पर देख लेते हैं एज लिमिट। आयु सीमा सभी पदों पर नियुक्ति हेतु न्यूनतम एवं अधिकतम उम्र सीमा के लिए कट ऑफ तिथि इन्होंने एक आठ दो हज़ार तेईस रखा है, ठीक है। तो अब आप उसके अकॉर्डिंग आप अपना देख सकते हो। जैसे कि इन्होंने बताया ना न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष है और इसमें मध्य विद्यालय में अठारह वर्ष है, बट एक आठ दो हज़ार तेईस कट ऑफ तिथि इन्होंने निर्धारित कर दी है। जैसे कि अगर मैं अधिकतम आयु अनारक्षित पुरुष की बात करूं तो सैंतीस वर्ष है, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़े वर्ग की महिला, अनारक्षित महिला की बात करूं तो चालीस वर्ष है, अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति और महिलाओं की बात करूं तो बयालीस वर्ष है, ठीक है। तो इसमें आप अपना एज लिमिट भी आप देख सकते हो। लिखित परीक्षा आपको पता ही है, ऑब्जेक्टिव होगा आपका, ये हम इसको अलग से देखेंगे कि किसमें किसमें कौन कौन सा पेपर होगा। जैसे कि छः से आठ में इन्होंने तीन में पूरा अच्छे से डिटेल में बताया हुआ है। और एक बार मैं आपको आरक्षण वाला दिखाना चाहूँगी, ये मेधा सूची किस तरीके से तैयार होगी ये भी आप पढ़ लेना। जैसे कि मैंने आपको बताया है, अगर किसी के नंबर सेम हो जाते हैं तो सब्जेक्ट वाला पहले ये देखेंगे, इसमें कोई इंटरव्यू नहीं होगा। यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि इसमें साक्षात्कार नहीं लिया जाएगा। यहाँ पर जो इन्होंने आरक्षण बोला है वो थर्टी फाइव प्रतिशत छैंतीस आरक्षण के तहत महिलाओं के हेतु आरक्षित पद हैं। तो जो लोग भी मेरे से पूछ रहे थे कि जो पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग में कुल आरक्षण किस तरीके से होगा, तो आप लैंग्वेज वाइज देख सकते हो, भाषा, गणित विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और कैटेगरी वाइज जो सीट है वो यहाँ पर आपको मेंशन की, की, किया गया है, ठीक है। तो चलिए बाकी सारी चीज़ें जो बची हुई हैं वो मैं दूसरे वीडियो में लेकर आऊँगी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.